नमस्कार, आप देख रहे हैं COUNTRY INSIDE NEWS। मैं हूं सौरभ निगम। देखिए हमारे एडिटर कौशलेंद्र परासर की ये एक्सक्लूसिव रिपोर्ट।
अभी बख्तियारपुर में है और हमारे साथ एक आम जनता है। हम समझने का प्रयास करेंगे कि जो यहाँ विधायक हैं Anirudh yadav, RJD के विधायक हैं, तीसरी बार वहाँ से चुनाव जीते हैं, लेकिन जो उनके प्रतिद्वंदी विधायक हैं लगातार उन पर आरोप प्रत्यारोप करते रहते हैं कि विकास में फेल हैं Anirudh yadav। हम समझने का प्रयास करेंगे। बख्तियारपुर की जनता है, वोटर हैं। आप जो यहाँ पर कहाँ रहते हैं, घर कहाँ हुआ आपका?
मेरा घर बख्तियारपुर विधानसभा के अंतर्गत ग्राम टेका बिघा, जहाँ के पूर्व विधायक जी हैं, उसी जगह मेरा गांव है।
यहाँ जो विधायक, वर्तमान विधायक Anirudh yadav, उनके बारे में हम तरह तरह की चर्चा सुनते हैं, काम ही नहीं करते हैं, क्या कहिएगा इस पर?
माननीय विधायक जी Anirudh yadav जी जो हैं, जो विकास किए हैं उसको चार आना भी पिछले विधायक जो पूर्व विधायक जी जो हैं, चार आना भी इनको मैंने काम नहीं किए हैं। और आज जो एलिगेशन हम कल के एगो बीजी लाइव द्वारा देखे हैं उनका, कि जो मान लिया जाए वो एलिगेशन माननीय विधायक जी पर जो लगा रहे हैं कि फलाने जगह काम नहीं हुआ, कीचड़ है, फलाना है, ढेकान है, तो हमारे विधायक जी प्रयास बहुत कर रहे हैं। सरकार न रहने के कारण कुछ जो काम है उसमें बाधा है। वहाँ का जो योजना विधायक जी जो बनाना था वो बना के दे दिए हैं। प्रतिकील का राशि जो बनता है वो भी बना हुआ है, लेकिन सरकार न रहने के कारण कुछ विलम्ब हो रहा है। अथ-, अथक प्रयास इनका है कि साल भर और समय इनके पास है कि अथक प्रयास है कि वो हर हालत में हम बना दें। लेकिन
क्या लगता है कि Anirudh yadav यहाँ का विकास करते हैं?
विकास बहुत करते हैं। यदि विकास नहीं करते तो इनको दोबारा तिबारा मौके नहीं मिलता। इनको आज तीन तीन बार विधायक बनाने का जन, वहाँ का जनता काम किया है। आखिर इन्होंने कोई ऐसा जनता के लिए काम किया तब तो इनको तीन बार बनाने का काम किया।
अगर लालू प्रसाद यादव आशीर्वाद उनको देते हैं तो चौथी बार भी चुनाव जीतेंगे।
एकदम बिल्कुल कहीं कोई रोक है ही नहीं है। और पूर्व विधायक जी जो एलिगेशन लगा रहे हैं तो बेकार लगा रहे हैं। उनको तो जनता चार बार मुखिया बनाया, दो बार जिला परिषद बनाया, एक बार विधायक बनाया, फिर भी वो अपना गांव और पंचायत का सुरक्षित न रख पाए, काम नहीं कर पाए, तो वो अपना विधानसभा में क्या करेंगे। और उन्होंने 2015 के विधानसभा चुनाव में वादा किया था कि हम जब 15 में विधायक होंगे तो मेरा बख्तियारपुर विधानसभा में ऐसा हम काम करेंगे कि एक रुइया भी गिरेगा तो पूरा विधानसभा में आवाज़ करेगा। लेकिन वहाँ पत्थर भी गिरता है तो आवाज़ नहीं करता है, जितना वो कीचड़ उछालने का काम वहाँ किए है।
तो हम अभी बख्तियारपुर में हैं और सुन रहे थे बख्तियारपुर की जनता ने रिपोर्ट कार्ड दिया है, बड़ा रिपोर्ट कार्ड दिया है, जो वर्तमान विधायक Anirudh yadav के बारे में कह दिया है कि अगर लालू प्रसाद यादव चौथी बार आशीर्वाद देते हैं तो बिना किसी सोच के नंबर वन पोजीशन पर हासिल करेंगे, चुनाव में जीतेंगे। साथ ही बड़ी जीत होगी Anirudh yadav का। हमारे सहयोगी आदित्य के साथ कौशलेंद्र आदित्य बख्तियारपुर से।